हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज की इस video में हम बात करने वाले हैं glycerine के बारे में। Glycerine को सही तरीके से कैसे अपने स्किन पे अप्लाई किया जा सकता है, क्योंकि glycerine की तासीर काफ़ी गर्म होती है जो कि डायरेक्टली स्किन में कभी भी लगाने के लिए सजेस्ट नहीं किया जाता है। अगर आप उसको डायरेक्टली अपने स्किन पे लगाते हो तो आपकी स्किन काली भी पड़ सकती है और आपकी स्किन जो है उसको कई तरह के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, क्योंकि glycerine की जो कंसिस्टेंसी होती है वो काफ़ी थिक होती है, गाढ़ी होती है और वो स्किन पर लगने के बाद चिपचिप सा भी हो जाता है। तो इससे जितने भी डस्ट है वो आसानी से कैच हो जाते हैं आपके स्किन पे और उसके बाद आपके जो क्लॉग होते हैं, जो आपके पोर्सेज होते हैं, उसको वो ब्लॉक कर देता है, जो कि बाद में पिंपल्स का और दाने का कारण भी बन सकता है। इसके अलावा अगर आप इसको सन में, सन कॉन्टैक्ट में लगा के जाते हो अगर सूरज के सामने, तो कुछ सेंसिटिविटी भी रखता है, जिसके वजह से हो सकता है कई सारे लोगों को जलन भी हो सकती है इसके वजह से। इसीलिए यही कहा जाता है कि जब भी आप इसको लगाएँ तो नाइट टाइम में लगाएँ, और ऐसा नहीं है कि आप इसको दिन में नहीं लगा सकते। अगर आप कोई डीआईवाई कर रहे हैं, कोई फेस मास्क लगा रहे हैं, तब आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज़ ऐसे आप इस्तेमाल ना ही करें दिन के समय तो ज़्यादा बेटर होगा। फ्रेंड्स, एक चीज़ और glycerine को लेकर कहा जाता है कि इसको कभी भी गर्मियों में इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये जो है बहुत ज़्यादा स्किन को मॉइस्चराइज़ कर देता है, हाइड्रेट कर देता है। तो गर्मियों में अक्सर यही होता है कि लोगों की स्किन जो है वो ऑलरेडी हाइड्रेट रहती है, क्योंकि पसीना हर वक्त निकलते रहता है, तो इस वजह से इसको गर्मियों में अवॉइड ही करना चाहिए। ऐसे अगर आप इसको चाहे तो डीआईवाई अगर आप कर रहे हो, अगर कोई मास्क लगा रहे हो तो उसमें मिला सकते हो। ड्राई स्किन के लिए तो बहुत ही बेस्ट है, ऐसे ये ऑल स्किन टाइप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो। फ्रेंड्स, glycerine आपको किसी भी लोकल मार्केट में मिल जाएगा या फिर किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। अगर प्राइस की इसकी बात करूँ तो ये हंड्रेड एम एल मुझे फिफ्टी फाइव रुपीज़ में मिला, काफ़ी चीप प्राइस है। ये ट्रांसपेरेंट होता है और थोड़ा सा थिक कंसिस्टेंसी भी होती है इसकी, और इसका जो स्वाद है वो थोड़ा सा मीठा होता है। फ्रेंड्स, glycerine जो होती है बहुत ही कमाल की चीज़ है और इसको अगर आप सही तरीके से यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन की आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। इसका जो बेस्ट रिजल्ट है वो एलोवेरा जेल के साथ मिलता है, और अगर आप चाहे तो एज अ टोनर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आप गुलाब जल के साथ भी मिक्स करके लगा सकते हैं। मुझे जब भी ड्राइनेस लगती है, अपनी स्किन पे ड्राई लगती है, खिंची खिंची लगती है, तो मैं फ्यू ड्रॉप्स ले लेती हूँ गुलाब जल की और थोड़ी सी ले लेती हूँ मैं glycerine को, और उसके बाद अपनी स्किन पे लगा लेती हूँ। इसको लगाने के बाद 10 से 15 मिनट रहने देती हूँ और उसके बाद फिर किसी कॉटन से पोंछ लेती हूँ। तो इसके बाद जो स्किन है वो काफ़ी मॉइस्चराइज हो जाती है, हाइड्रेट हो जाती है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। फ्रेंड्स, अगर आपकी जो लिप्स है वो चैप्ड हो गई है, फट गई है, क्योंकि विंटर्स आने वाली और सबको ये प्रॉब्लम फेस करनी है, तो अगर आप इसको एलोवेरा जेल के साथ मिक्स करके लगाते हो अपने लिप्स पे और थोड़ी देर रहने के बाद अगर आप एक सूती के कपड़े से या कॉटन से उसको पोंछ लेते हो और डेली अगर आप दो से तीन दिन इसको करते हो तो आपकी जो चैप्ड लिप्स है वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपकी फटी एड़ियों की शिकायत है तो glycerine उसको भी दूर कर देगा। बस आपको करना ये है कि आपको glycerine को और पेट्रोलियम जेली को दोनों को मिक्स करना है और अपने फटी एड़ियों पे लगाना है। सॉक्स पहनकर रात में सो जाना है। आपको विद इन अ वीक अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। आपकी जो एड़ियाँ वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी। और glycerine के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो मैं हर एक के बारे में नहीं बताऊंगी क्योंकि मैं video को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहती हूँ। यहीं पे मैं video को एंड करने जा रही हूँ, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। बस हम लोग इससे थोड़े मोटिवेट हो जाते हैं और इसी तरह के videos बनाते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब।